आज के वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं यह सुन्दर सा वॉल आट जो कि मैंने सोडा कैंस को रिसाइकल करके बनाया है तो बहुत ही एजी है यह वॉल आट बनाना और बहुत सुन्दर रगता है तो चले देखते हैं क्या क्या चीजों के आप को उसके लिए जरूरत पड़ेगी तो सबसे पहली चीजչ जो है वह है सोडा कैंस तो आप को भी सोडा कैंस ले सकते हैं जैसे की जो कोला के या फिर पिर के ओंस होते हैं और या अँपर एक इस चीज है वो सिर्ग करना है कि वो इसको नघ्सी लेड़ है वो उपर के लिड को सिर्ग करना है तो यह कट च्राइब ने लिए हैं को जिसे निधर करेहत defended 6ब वैसे तो यह बहुत ही जादा पतला होता है तो एजीली कट हो जाएगा तो यह कैची का यूज़ करके भी आप कट कर सकते हैं तो हमको इसका एक शीट रेडी करना है तो कुछ इस तरह से मैं यह कट कर रही हूँ तो जो उपर का लिड है और नीचे का जो बीस है वो हम इस तरह से निकाल देंगे तो कुछ इस तरह का यह शीट हमको मिलेगा अभी आप जैसे की देख रहे हैं कि यह कुछ ऐसा राउंड है तो अगर आप चाहें तो इसको आयन करके भी फ्लैट कर सकते हैं थोड़ा टाइम लगता है इसको फ्लैट करने के लिए तो यह जितना मैंने किया है तो इससे इतना ही फ्लैट हो पाया है अब ही यहांपे मैंने यह ट्रेस कर लिए हैं कुछ डिजाइन लीफ के तो कंप्यूटर से आप जो भी डिजाइन ट्रेस करना चाते वो कर सकते हैं एक hardboard लिया है मैंने नीचे side और आपर मैंने ये clips की through इसको इस तरह से fix कर दिया है sheet को अब हम कुछ tools लेंगे जिसमें यहाँ पर मैंने pencil लिया है और ये a dotting tool है तो इसके दोनों side से एक तरफ से थोड़ा सा जो है वो मुटा सा dot आता है और एक side से पदला एक यह मेरे पास nail filer है तो ऐसे कुछ sharp object जो भी आपके पास हुआ आप ले सकते हैं जो paper cutting है वो sheet के उपर इस तरह से रख के and जो भी tool हम use कर रहे हैं उसको थोड़ा hardly press करेंगे यह जो design है outline है उसको हम sheet के उपर बना लेंगे तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा light हो गया है तो again आप यह outline जो है थोड़ा सा press करके फिर से draw कर सकते हैं तो कुछ इस तरह से यह sheet के उपर दिखाई देगा design अब हमको यह जितने भी leaves हमने बनाए है वो cut कर लेना है यहां जितने भी leaves मैंने बनाए हैं वो सब different different type के leaves है अगर आप चाहे तो कोई भी एक type का leaf बना सकते हैं बस shape जो है वो आपको थोड़ा कुछ leaves like छोटे और कुछ leaves आपको बड़े shape में cut करना होगा तो थोड़ा सा अच्छा दिखाए देता है तो यह देखिए कुछ इस तरह का यह leaf बनके ready होगा अभी इसके ओपर हमको जो leaf के veins होते हैं वो हम बना लेंगे तो अगर यह जो sharp object है जो भी tool आप use कर रहे हैं वो लेके थोड़ा pressure के साथ में आप यह veins बना सकते हैं तो इस तरह से यह पुरा leaf जो है वो बनके ready हो जाएग तो कुछ इस तरह से मैंने यह सारे leafs कट कर लिये हैं अब कुछ इस तरह का हम वायर लेंगे तो यह वायर को हम कट कर लेते हों और यह leafs को इस वायर पर हमको stick करना है तो यहां को मैंने hot glue gun use किया है अगर आप चाहे तो कोई भी strong glue use कर सकते हैं इसको stick करने के लिए तो कुछ इस तरह से यह leafs मैंने ready कर लिये हैं अब जो next step है इसके लिए हमको यहां पर scope paint करना है तो आप चाहे तो कोई भी spray paint यूज कर सकते हैं कोई मेरे पास में spray paint तो नहीं था बट यह acrylic color था जो कि metallic shade में ही है तो मैंने paint इसके उपर कर दिया है तो यह कुछ इस तरह का दिखाई देगा कुछ इस तरह का जो wood board है वो मैं use करने वाली हूँ तो पहले मैं check कर लेती हूँ कि जितने भी leaves मैंने बनाये है वो इस board के size के according enough है या नहीं है अगर ऐसा लगता है कि leaves कम पढ़ रहे हैं तो आप पहले ही ready करके रख सकते हैं तो कुछ इस तरह से मैं यह arrange करके देख लेती ह हूँ तो इस तरह से ही हम यह बनाने वाले हैं wall art तो यह जो base है वोड का जो board है उसको हमको paint करना है तो acrylic color का use करने वाली हो मैं आपे brown color का and then इसको हम paint कर लेंगे तो कुछ इस तरह से strokes देखे मैंने इसको paint कर लिया है तो paint करने के बाद में कुछ इस तरह का texture हमको मिलेगा board पर अब जो next step है हमको यह जो leaves है उसको पहले आरेंज करके देख लेते हैं कि board के size के according हमको इसको किस तरह से लगाना है and then कोई भी strong glue का use करके in leaves के पीछे साइड में हम glue लगाकर and then board पर हम इसको stick कर देंगे कुछ इस तरह से तो इस तरह से यह जितने भी leaves हमने बनाए हैं वो सब stick कर देंगे तो इन cans को recycle करके जो यह wall art है वो कुछ इस तरह का दिखाई देगा इसको hang करने के लिए मैंने जो double sided tape होता है वो use किया है तो board के पीछे वो double sided tape हम लगाकर and then इसको wall पर इस तरह से hang कर देंगे तो बहुत ही सुन्दर wall piece बनके ready हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं तो बहुत ही सुन्दर सा यह metallic wall art बनके ready है तो आप घर में रखे हुए जो बेकार soda cans है उनको use करिए उनको recycle करिए and कुछ इस तरह से सुन्दर सा wall piece आप बनाकर अपने घर को decorate कर सकते हैं इस lockdown में try कीजिए सुन्दर सा wall art and आज के वीडियो के लिए बस इतना ही आप लोगों से मिलूँगी मेरी next DIY वीडियो में अगर मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है आपने तो do consider subscribing my channel and you can follow me on my other social media accounts also till then stay safe stay home